पेरियों विदार्तियों, आज हम तिरकोंड मीती अनुपात, चेप्टर 6, 10th क्लास का शुरू करने जा रहे हैं, आप ध्यान दीजिए. तिरकोंड मीती अनुपात में हम विशेश रूप से 0 degree, 30 degree, 60 degree, 45 degree, 90 degree के बारे में, पढ़ेंगे. तिरकोंड मीती अनुपात, विशेश, जिसमें 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree, 90 degree. इन पाँच विशेश कोंडों के रूप में अपन पढ़ेंगे. और इसकी टेबल बनाएंगे. टेबल बनाने के लिए अपन सरुपर्दम लेते हैं, पूरक कोंडों के तिरकोंड मीती अनुपात. जिसमें पूरक संक्या लेंगे 5. क्यों? कि विशेश कोंड, 0 degree, 30 degree, 55 degree, 60 degree, 90 degree. इन पाँच कोंडों के बारेंगे चेप्टर 6 है, जो अपन शुरू कर रहे हैं. तो पूर्ण संक्या लेंगे शुरू में अपन 5, पूर्ण संक्या, पूर्ण संक्या शुरू होती है 0 से, 0, 1, 2, 3, 4, इससे 5-5 value मान निकलेगा, जिसमें सरुपर्तम इसका निकालने के एक ही तरीका है, सारे पूर्ण संक्या में 4 का डिवाइड करेंगे, भाग देंगे. सब के ऊपर अपन अंडरूट, बोले तो वरग मूल लगा देंगे, सब का वरग मूल निकालेंगे, और इनको सौल करेंगे, 0 upon 4, जार का अबाग देंगे अपन 0 में, तो आएगा 0, और 0 का अपन वरग मूल निकालते हैं, तो क्या आता है, 0, फिर एक वरग मूल एक होता है और 4 का वरगमूल 2, तो आजाएगा 1 upon 2, फिर 2 से 2 ने कट हो रहे हैं, 2 एकम 2, 2 दुनी 4 और 1 का वरगमूल निकालेंगे अलग-अलग, तो 1 का वरगमूल 1 और अंडरूट 2 का वरगमूल जो निकालेंगे, वो decimal में आएगा, वो decimal में अपन टेबल में लेते नहीं है, और इसक अपन वेल्यू लेंगे, रूड के अंदरी, तो 1 upon root 2, और इदे रूड 3 का विडेश्मन में आता है, तो इदे ले लेंगे, रूड 3, और 4 का वरगमूल लेंगे, तो हो जाएगा 2, और 4 से कट हो जाएगा 1 और 1 का वरगमूल हो जाएगा 1, ये 5 वेल्यू निकले जाएगी साइन थिटा की, छे चिरकोंड मित्य हैं, उनको छेवों को HD, जैसे अपन काउंटिंग बोलते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, वेशेक वेशे हैं, साइन थिटा, कोस थिटा, टेन थिटा, कोट थिटा, साइन थिटा, वापस एक बार रिवीजिम कर जाता हूं, साइन थिटा, टेन, कोस, टेन, कोट, सेक, कोशेक, तो साइन थिटा, कोस थिटा, टेन थिटा, कोट, साइन, कोट, सेक, और कोशेक, छे मान, छे में से, पांच अपने पास आगे हैं, तो अपन ये किदर टेबल बनाने देते हैं, इसकी, ये दोती, च्यार और ये पांच पांच इदर होगे, और इदर लेलेंगे हैं, तिरकोन मीट ये अनुपात, और इदर लेलेंगे, कोण, कोण हैं, जो डिगरी में, सब से बहलें, जीरो डिगरी, 30 डिगरी, 15 डिगरी, 60 डिगरी, और 90 डिगरी, और डिगरी में, पाई के रूप में लेंगे, तो 0, पाई के वेल्यों, पाई के वेल्यों, के वार, 180 भी लेते हैं, पाई के वेल्यों, 3.1416 infinitely और 5 की वेल्यू 22 अपन 7 भी लेते हैं लेकिन अपन इधर तिरकोंड मिती में 5 की वेल्यू 180 डिग्री ही रखेंगे और इधर वोई sin, cos 10 4 होजेक और इधर कोजेक 5 वेल्यू जो अपन ने निकाली है यह 0, 1 upon 2 1 upon root 2 root 3 upon 2 और 1 तीन वेल्यू अपन याद कर लें sin की, 10 की और 6 की और तीन का वेल्यू याद करने के बाद में एक एका उल्टा कर देंगी जैसे sin की अपन के पास ने निकाल ली तो कोज की निकालने के लिए यहां से शुरू करेंगे यहां से लेंगे 1, इधर root 3 upon 2 1 upon root 2 और इधर 1 upon 2 और 0 10 की लेंगे उससे पहले कुछ इसमें देख लेते हैं कि यह एक दूसरे के उल्टे होते हैं इनको continue याद रखना पड़ता है 1, 2, 3, 4, 5 और 6 1st, last का उल्टा होगा और 2nd, 5 का और 3, 4 का तो साइन का फोर्मूला बन जाएगा उपने 1 upon cos 1 theta 1 upon cos 1 theta cos का हो जाएगा 1 upon 6 theta और 10 का 1 upon coat उपर से 30 रा तो नीचे से भी 30 रा और coat का हो जाएगा 1 upon 10 और 6 का हो जाएगा 1 upon cos और ऐसे कैसे cos 1 का हो जाएगा 1 upon sin अब अपन को टेबल में value find करना है मान ज्याद करना है 10 theta का तो 10 का एक formula है का 1 upon coat theta 1 upon coat theta तो coat की value अपने पास नहीं है तो अपन इसका 10 की value का एक और formula है वो सिथ ही आपको याद रखना पड़ेगा कि 10 theta बराबर sin theta upon cos theta तो sin theta की अपने पास value है सारी मान दिये होएं cos के भी मान दिये होएं तो 10 theta कहता है sin theta upon cos theta तो sin में भाग देंगे cos theta का तो सबसे पहले अपन निकालेंगे 10 0 की value मान निकालेंगे तो 10 का formula sin upon cos sin का मान जीरो और cos का मान एक तो एक का वाग देंगे 0 में तो हमें जहीं आएगा 0 और यह याद रखने वाला भी point है जैसे है एक upon 0 तो इसका मान हमें सहीं होता है infinitely अनंत या एपारिभासित बोल दो इसका symbol चिने परती यही है अब 0 upon 1 है तो इसका मान हो गया 0 अब इसका निकालेंगे 10-30 का मान 10-30 का मान फोर्मुला एक ही है sin theta बटा को ज़िता तो sin theta का मान एक बटा 2 तो अपन लेएगे एक बटे 2 upon cos theta तो cos theta का मान root 3 बटे 2 तो root 3 बटे में 2 उपर भी बिन संख्या है और निचे भी बिन संख्या है सेकिंड वाली संग्या का फस्ट वाले में बाग देंगे तो एक बटे दो बाग देंगे तो ये बाग इंटू में चेंज होगा और दो उपर जाएंगे और अंडरूड तीन निचे दो से दो कट हो जाएंगे और बचेगा एक बटे रूड तीन एक बटे रूट तीन है जो टेन तीस का मान आ गया है एक बटे रूट तीन ऐसे कैसे इसका लेगा लेंगे तो टेन पेंटल इसका मान साइन ये पड़ा है कोस ये पड़ा है इसका इसमें बाग देंगे एक बटे रूट दो दो नहीं सेम संग्या है समान संग्या का बाग समान संग्या हम देंगे तो हमेंसे क्या हैगा एक ऐसे कैसे इसका इसमें बाग देंगे तो रूट तीन बटे दो है और अपोन में एक बटे दो तो रूट तीन बटे दो में बाग देंगे एक बटे दो का ये एक बटे दो change होगा दो पर जाएगा एक नीच आएगा मतलब की रूड तीन बटे दो और बागी ज़के इंटू हो जाएगा और दो बटे एक दो से दो कट अधुद हो जेंगे KE Н्वाग रूड तीन में देंगे तो हात जाएगा रूड तीन ओर रूड तीन मान हो जाएगा टेन साट का फिर नभकर निकालना एक बट जीरो एक बट जीरो मैंने अभी आपको बताये यहां पर कि इनफाइनाइटली अनन्त या परिबासित तो जीरो का बाग जब भी किसी विसंग्या में देते हैं तो अनन्त आ जाता तो यहां पर लेंगे अनन्त अब sin का उल्टा हो गया cost तो 10 का भी उल्टा लेंगे इदर से तो ये table त्यार हो जाएगी आपकी अनन्त, root 3, 1, 1 बटे root 3 और 0, अब एक ये value निकालेंगे safe की तो safe का formula है एक बटा cost तीटा और 1 के 1 है ये and cost तीटा तो जैसे safe 0 का मान निकालना है तो safe का formula एक बटा cost तीटा तो एक बटा cost cost की value ही है तो एक के बटे में cost की value एक, एक में एक का भाग देंगे तो आजाएगा एक तो यहाँ पर आजाएगा एक, फिर ये निकालेंगे cost safe, sorry, safe 30 degree, safe 30 degree का एक बटा cost है तो एक बटा cost तो ये तीश रिशेंग की है मनलब की एक में भाग देंगे root 3 बटे 2 का तो एक में भाग देंगे root 3 बटे 2 मनलब ये हैं से अकोन मेली को, चाहिए बाग मेली को दोनों एक चीज है तो यहाँ पर एक बागी जगे इंटू हो जाएगा दो उपर और root 3 निचे और एक को दो से गुणा करेंगे दो और root 3 तो value मान आजाएगा आज सेक 30 का दो बटे root 3 एसे कैसे इसका निकलेंगे शेक 45 का तो शेक 45 का एक बटे कोस है और शेक 45 एक बटे कोस एक के बटे में ये आ जाएंगे लोडर दो एक के बैटे में फिर एक बैटे में खी लिए है तो एसए लिए यहां पे लेंगे मान तो तो एक बटा कोस और एक बटा कोस एक बटा जीरो एक बटा जीरो जो अभी मैंने यह ही पर बता है आपको अनन्थ होता है वह यहां पर भी आजाएगा यह फरीबासित आनन्थ और इसका भी क्या करेंगे उल्टा लेंगे और और आजायेगा अनंत 2 रूड दो और 2 बते रूड 3 और एक कि एक्जाम में क्या करते हैं इस पर कोस्टन पूचते हैं एक तो जैसे साइन 90 की वेल्यू बताई है, साइन 90 का मान बतो, साइन 45 का मान बतो, तो एक तो साइन नीब बनना नी भी आनी चाहिए, और एक सीधी डाइरेक्ट मुझ पे याद रहनी चाहिए, जैसे 10, 45, 10 और कोट 45, एक, 10, 10 और कोट, दोनों का 45 का एक एक होता है, वैसे वैसे साइन कोट 60 का उल्टा होता है, तो साइन 30 पे जाएंगे तो एक बटे दो, और कोट 60 पे आ जाएंगे तो एक बटे दो, तो साइन 30 का डबल कर लो, कोट 60 तो एक दूसरे का उल्टा होंगे, या साइन 60 लेंगे, तो 60 का आदा कर लो, कोट 30 तो ये दोने एक हो जाएंगे, पूरा एक्जाम के समय में या तो टेबल बना लो या सिधे ही अपन मेमोरी में फीड कर लो याद रखो याद करने से क्या होगा टाइम आपका वेस्ट नहीं होगा और सिधे ही डायरेक्ट अपन विल्ली निकाल लेंगे और टाइम खराब नहीं होगा जैसे अपन एक दो example लेते हैं इसके और ये table कैसे use करते हैं जैसे ये देरका question 1, Sin 30 degree और Cos 60 degree plus Sin 60 degree और Cos 30 degree अब इनकी value रखेंगे, मान रखेंगे sin 30 sin 30 on root sin 30 एक बटे 2 sin 30 का मान रखेंगे, यहांपर एक बटे 2 इंटू और को साथ हैं, को साथ साथ साइन तीज कई सैम है, को साथ एक बटे दो, तो एक बटे दो, और पलस, साइन साथ, साइन साथ, अन्रूर तीन बटे दो, तो यहां पे लेलेंगे, अन्रूर तीन बटे दो, और इंटू को साथ, और को साथ का मान अजाएगा आपके, अ पहले हैं अंडूड 3 को उड़ा हैं गुंडा करेंगे तो हजाएगा 3 रूड का गुंडे में कैं होता है? रूड 3 इन्टू रूड 3 तो हजाएगा रूड 9 तो 9 का बरकमूल निकालेंगे तो वापस हजाएगा 3 तो इदर होगे या 3 तो तीन और दो को दो से घुना करेंगे दो दूनी चार अब एक बटा चार यह हो गया पाव और तीन बटा चार हो गया पोना पाव और पोना शिदा जोड़ेंगे तो आजाएगा एक और एसा नहीं समझे बेट रहा है तो इसका एलसीम लो चार चार का डिवैड यह बाग कर एक यह एक बटा चार पाव और तीन बटा चार पोना पाव और पोना हो जाएगा एक ऐसे कोशन पूचे जाएगा यह ऐसे पूचे सकता है कि कोस थीटा बराबर एक बटा दो जैसे यह कोशन बना दी एक चोटा सा कि कोस थीटा बराबर एक बटे दो तो यहां पे थीटा क मान ज्याद करो कोस थीटा बराबर एक बटे दो तो सार्णी याद रहे कि कोस एक बटे दो सार्णी में यह मान किसका एक बटे दो साथ डिगरी का तो यहां पर अपन कोस थीटा एक बटे दो तो अपन यहां थीटा की जगे लिखे लेंगे साथ कोस साथ डिगरी बराबर एक बटे दो क्यों किसे